स्वागत है आपका अनोखी कहानियों की इस बढ़ती हुई श्रृंखला में। आज सुनते हैं कहानी Pyaar mein kabhi kabhi aisa ho jata hai। Shifali एक छोटे शहर में पली बड़ी एक साधारण लड़की थी। उसके कई सपने थे और Anand सफल कैरियर के साथ एक साधारण आदमी था। भाग्य उन्हें साथ ले आया। Shifali को Anand से प्यार हो गया और Anand ने भी Shifali की भावनाओं को स्वीकार कर लिया। Shifali के लिए Anand ही सब कुछ था। Anand भी उसे अंतर्मन से चाहने लगा था और उसे समझने लगा था। Shifali Anand के लिए वो सब कुछ करना चाहती थी जो उसे खुश कर सके। Anand चाहता था कि Shifali घर की चार दीवारी से बाहर निकले और आत्मनिर्भर बने, समाज की कठोर सच्चाई का सामना करना सीखे और अपना कैरियर बनाए, क्योंकि अगर भगवान न करे भविष्य में उसे कुछ हो गया तो Shifali अपने पैरों पर खड़ी रह सकती है। Anand लगातार उसका मार्गदर्शन कर रहा था और गलती होने पर उसे डांटता भी था। ये सब वह Shifali के भले के लिए कर रहा था। धीरे-धीरे Shifali को सफलता मिल रही थी और बहुत से लोग Shifali में रुचि दिखा रहे थे। अच्छा, ये बताना तो भूल ही गया कि Shifali सुंदर तो थी ही, साथ ही साथ उसकी मुस्कुराहट का मोल मिलियन डॉलर से कम नहीं था, जो किसी का भी दिल भर देती थी। जैसे जैसे समय बीतता गया, Shifali और अधिक आत्मविश्वासी होती गई और उसका कैरियर चरम सीमा पर पहुंच रहा था। Anand, जो हमेशा उसके साथ था, उसका मार्गदर्शन कर रहा था, उसे और अधिक प्रगति करने के लिए प्रोत्साहित कर रहा था। हालांकि अब Shifali को Anand का सलाह देना, प्रोत्साहित करना पसंद नहीं आ रहा था। उसे लगा कि वो अपना निर्णय लेने में सक्षम है, मगर Anand का मार्गदर्शन करना बंद नहीं हुआ। नतीजा, मतभेद बढ़ने लगे। Shifali की समझ में नहीं आ रहा था कि Anand क्यों उसे और अधिक करने के लिए मजबूर कर रहा है, क्यों धकेल रहा था। अब Shifali ने Anand की बातें अनसुनी करना शुरू कर दिया। आए दिन दोनों में झगड़े होने लगे। इसका परिणाम यह हुआ कि Shifali Anand से अलग हो गई। जाते जाते उसने Anand से कहा, मैं हमेशा तुम्हारी बात सुनने वाली नहीं हूं। मैं खुद तय कर सकती हूं कि मेरे लिए अच्छा क्या है और बुरा क्या है। मैं एक सफल औरत हूं। लोग मुझे स्वीकार करने में ज्यादा खुश होंगे जैसी मैं हूं। अगर तुम्हें यह पसंद नहीं है तो तुम जा सकते हो अपने रास्ते। Anand आहत महसूस कर रहा था। वह Shifali से बेइंतहा प्यार करता था क्योंकि वो एक साधारण घरेलू लड़की थी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि Shifali उसके बारे में इस तरह नकारात्मक तरीके से क्यों सोच रही है। Anand तो हमेशा यही चाहता था कि Shifali आत्मनिर्भर हो और जब जब उसने सफलता की नई ऊंचाई हासिल की थी, Anand का सर हमेशा गर्व से उठ गया था। वह इस तरह की बातें कैसे कर सकती है? एनीवे, जाते जाते Anand ने Shifali से कहा, शायद सफलता का अहंकार तुम्हारे सर चढ़ गया है, जो तुम अपने दिल में मेरी भावनाओं को महसूस करने में विफल रही। मैं तुमसे प्यार करता था जब तुम एक साधारण लड़की थी, बिना कैरियर के और बिना सफलता के। मेरा इरादा हमेशा तुमको प्रोत्साहित करना था, ना कि तुम्हें तुम्हारी कमी महसूस कराना। शायद विफलता मेरी है कि इतना समय हमने साथ बिताया, फिर भी मैं ये नहीं समझ पाया कि तुम मेरे लिए क्या हो और मैं तुम्हारे लिए क्या चाहता हूँ। मेरे पास तुम्हें देने के लिए शुभकामनाओं के अलावा और कुछ भी नहीं था। मेरी यही इच्छा थी कि तुम मुझसे अधिक सफलता प्राप्त करो और वो गलतियाँ ना करो जो कभी मैंने की थी। यही एक कारण था कि मैं हमेशा तुम्हारा मार्गदर्शन करता रहा, हमेशा समय पर तुम्हारे ऊपर मैंने क्रोध भी किया। एनीवे, तुम तुम वो सब कुछ मिले जिसे तुम कभी तुमने कामना की थी। मैं और कुछ नहीं कह सकता Shifali. और कह के उसका गला रुंध गया। Anand जानता था कि वे दोनों एक दूसरे के लिए बने हैं, कोई भी उन्हें उतना खुश नहीं कर सकता था जितना वे एक दूसरे को करते थे, लेकिन उनके पास कहने के लिए कोई शब्द नहीं बचा था। उसका दिल टूट गया था। समय के साथ Shifali को अपनी भूल का एहसास हुआ, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी और फिर उसे जीवन भर पछतावे के साथ रहना पड़ा। कहानी खत्म। देखें क्या सीखा और क्या पाया हमने इस प्रेम कहानी से। यही कि जो आपकी हिफाजत करते हैं वे आपका मार्गदर्शन करना भी जानते हैं। हो सकता है उनके ओवर प्रोटेक्टिव होने की वजह से कभी-कभी वे आपके साथ कठोर हो जाएँ, पर अंततः उनका एक ही मकसद होता है, आपको सही रास्ता दिखाना, आपके भले के लिए। सोचिए ना जरा अपने अतीत के बारे में, हाँ, उस व्यक्ति के बारे में जो कभी आपके जीवन का एक हिस्सा था लेकिन आज नहीं है। तो आज आप कहाँ होते अगर ऐसा व्यक्ति आपके जीवन में नहीं होता? अहंकार और क्रोध हमें कहीं का नहीं छोड़ता है, क्योंकि अंततः इसकी कीमत हमें अपने जीवन के सबसे मूल्यवान हिस्से को देकर चुकानी पड़ती है। अगली बार सुनिएगा एक और अद्भुत कहानी ऐसे ही अनोखे अंदाज में।